ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। अक्सर आप कमेंट्स में ये बात मुझसे पूछते हैं कि हमें कौन सा रत्न धारण करना चाहिए, कौन सी अंगूठी धारण करना चाहिए, चांदी की, सोने की, तांबे का छल्ला, शनि के लिए कौन सा धारण करना चाहिए। हमें बताए पंडित जी कि कौन सा हमें रत्न धारण करना चाहिए, कौन सी अंगूठी पहनना चाहिए। आप इस वीडियो में तीन मिनट बावन सेकंड का मैं वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। इसमें आपको विस्तार पूर्वक समझ जाएंगे कि अगर आपके पास पैसे हैं तो कौन सी अंगूठी पहने, पैसे नहीं हैं तो आप कौन सी अंगूठी पहने, और दोनों से परे कि जिससे आपको फ़ायदा मिले उसके लिए आपको कौन सी अंगूठी पहनना चाहिए। तीनों प्रश्नों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा बहुत ही आसान और बहुत सरल तरीके से। बस आपको ये वीडियो आखिरी तक देखना है, सुनना है, समझना है, आपके फ़ायदे की बात मैं ज़रूर करूँगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें, हर हर महादेव, जय शिव शंभो, भोलेनाथ का कोई भी नाम लिखें, लेकिन कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। दूसरा है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और चाहते हैं अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, अगर जीवन में वर्तमान कोई परेशानी तकलीफ से आप गुजर रहे हैं तो स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, आप आएँ, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस शुल्क लागू है। दोस्तों, सबसे पहला जो मूल बात है कि जब कभी भी अंगूठी रत्न धारण करने की बात आती है तो व्यक्ति के मन में एक बहुत बड़ा प्रश्न होता है अपनी कुंडली के अकॉर्डिंग, अपनी राशि के अकॉर्डिंग रत्न धारण करने के लिए। लेकिन मैं इसके परे आपको कुछ सीक्रेट आपके साथ साझा करने वाला हूँ जिन्हें बहुत हद तक आपको समझने की आवश्यकता है। ये रत्न बिल्कुल धारण करना चाहिए, इस रत्नों को अपने तरह से धारण करना चाहिए, एक अच्छे ज्योतिषी से सलाह लेकर धारण करना चाहिए, वहाँ पर तक सब ठीक है। लेकिन मूल जो बात है कि क्या इन रत्नों को धारण करने से आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव हुआ या नहीं हुआ, वो बहुत सारी चीज़ें उसके पीछे शुरू हो जाती है। इसलिए जो बातें जिन अंगूठियों को धारण करने के लिए मैं कह रहा हूँ, इस तरीके से एक बार सबसे पहले आप इन अंगूठियों को धारण करें, उसके बाद ही आप रत्न की तरफ जाएं। सबसे पहला मूल है कि अगर आपके जीवन में बहुत आप स्ट्रगल कर रहे हैं, मानो जो काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उसका फल नहीं मिल रहा है, शादी नहीं हो रही, विवाह नहीं हो रही, और बहुत सारी परेशानी आपके जीवन में आपका पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रही है, तो ऐसी परिस्थितियों में जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ, इस तरह की अंगूठी आप खुद अपने घर निर्माण कर सकते हैं और आप उसे धारण कर सकते हैं। बाज़ार में एक सो एक लोहे का छल्ला लेके आए, लोहे का छल्ला बाज़ार में आसानी से मिल जाएगा। उस लोहे के छल्ले को अपना मुंह देखें, तेल लें, जो भी आपकी इधर सरसों का तेल, सोयाबीन का तेल, जो भी हो, एक छोटी सी मात्रा में तेल ले, उस तेल में खुद का चेहरा देखें। खुद का चेहरा देखने के बाद उसमें जो लोहे का आप रिंग लेकर आएँ उसमें डुबो दें। यह डुबोने के बाद में इसे शनिवार के दिन पूरे दिन भर रहने दें। इसके बाद वो जो तेल आपके पास बचा हुआ है उसे किसी भी पीपल के वृक्ष में सोमवार के दिन छोड़ना है, संडे नहीं छोड़ना है। और सोमवार के दिन उस रिंग को आप साफ करके अपनी तर्जनी उंगली में धारण कर लीजिएगा।
ऐसा करने से ये जो स्ट्रगल, तमाम चीज़ें जो आपके साथ हो रही है, इसमें बहुत हद तक आपको 15 से 20 दिन में रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा और आपके जीवन में एक सकारात्मक शनि से जुड़े हुए जितनी सारी नकारात्मकता है उससे आप बच पाएंगे। लेकिन इसमें शर्त यह है कि अगर आप कोई सोना पहने हैं, चांदी पहने हैं, वो सभी उतार दें। हाँ, महिलाएं पहन सकती है, पर पुरुष जो है कोई भी अगर अन्य लोहे के अलावा धातु पहना है तो उसे उतार दे कुछ दिनों के लिए, कम से कम 7 या 11 दिनों तक तो उसे उतारना ही पड़ेगा। इस तरह की अगर आप खुद अंगूठी का अपने घर में निर्माण करके धारण करेंगे, आपको जो परेशानियां वर्तमान में हो रही है जिनसे आप छुटकारा प्राप्त करना चाहते हैं, उनमें बहुत हद तक आपको रिलीफ मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप हो सके तो उस लोहे के छल्ले के साथ में 11 बार 21 बार हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं, उसके बाद धारण करें तो और ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।